Welcome to educational Guru. आज दिनांक 17 जनवरी 2021 है। आज की जितनी भी करंट अफेयर्स है इस वीडियो में डिस्कशन की जाएगी। Current affairs important question by educational Guru, 17 January 2021। Question number first, पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया है? तो इसका आंसर होगा ए, चौदह जनवरी को। चौदह जनवरी को पूर्व सैनिक दिवस मनाया गया है और यह सैनिकों की याद में हमेशा हमेशा चौदह जनवरी को पूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, आरबीआई ने किस राज्य के बसंतदादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द किया? तो इसका आंसर होगा ए, महाराष्ट्र। आरबीआई ने बसंत दादा नगरी महानगरी बैंक का लाइसेंस रद्द किया। अब बात आरबीआई की है तो आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को हुई और आरबीआई की हेडक्वार्टर मुंबई में है और आरबीआई के फाउंडर हैं ब्रिटिश राज और आरबीआई के गवर्नर शक्तिदास शक्तिकांत दास जी हैं। अब बात महाराष्ट्र की है तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। अब महाराष्ट्र के गवर्नर राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी जी हैं और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी हैं और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार जी हैं और वहाँ का विधायिका है द्विसदनात्मक और विधान परिषद में कुल अठहत्तर सीटें हैं और विधानसभा में दो सौ अट्ठासी। रिजर्व आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India. Reserve bank of India एक अप्रैल 1935 को स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। फाउंडर ब्रिटिश राज हैं और गवर्नर शक्ति वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी जी हैं और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकर जी ठाकरे जी हैं और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार जी हैं और विधायिका दो द्विसदनात्मक हैं और विधानसभा में कुल अठहत्तर सीटें हैं और विधान परिषद में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट, सदर जापारोवा ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है?
तो इसका आंसर होगा सी, किर्गिस्तान का। किर्गिस्तान का किर्गिस्तान का सदर जापोरोवा ने जापोरोवा ने राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। अब बात किर्गिस्तान की है तो किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक है और किर्गिस्तान का मुद्रा किर्गिस्तानी किर्गिस्तानी सोम है। किर्गिस्तान का मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम और वहाँ के राष्ट्रपति हैं आलम आलमजबेक आलमबजेबेक और वहाँ के भाषा है किर्गिज और रशियन और वहाँ की सरकार अध्यक्षीय गणराज्य है और वहाँ के प्रधानमंत्री हैं इगोर चौड़ीनोव इगोर चौड़ीनोव। किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक, वहाँ के मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम और भाषा है किर्गिज रशियन। राष्ट्रपति है आलमजबेक, प्रधानमंत्री है Igor Chudinov. Question number four, ease of doing business सुधार को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य कौन बना है? तो इसका आठवां राज्य Kerala. Ease of doing business सुधार को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य केरल है। केरल में सबसे ज़्यादा साक्षरता वहीं पर पाई जाती है और केरल में अधिकतर इंजीनियर बनते हैं। केरल राज्य सबसे साक्षरता वाला राज्य है। ये जो कि एग्जाम पूछा जाता है कि सबसे साक्षर राज्य कौन है, तो इसका आंसर होगा Kerala. Question number next five, चयनित राष्ट्रपति जोई बाइडन ने यूएस सहायता एजेंसी का प्रमुख किसे नामित किया है? तो इसका आंसर होगा ए, समांथा पावर को। समान पावर को जैन चयनित राष्ट्रपति राष्ट्रपति जो बाइडन ने यूएस सहायता एजेंसी का प्रमुख चुना है। और यूएस के रा, न्यू राष्ट्रपति हैं Joe Joe Biden. Question number six, जारी ब्रेकआउट इकोनॉमिक्स में भारत कौन से स्थान पर है? तो इसका आंसर होगा बी, चौथे स्थान पे। जारी ब्रेकआउट इकोनॉमिक्स में भारत चौथे स्थान पे है। Question number next, UBS investment bank ने 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो इसका आंसर होगा A, minus seven point five percent रहने का अनुमान लगाया है। और जीडीपी का फुल फॉर्म होता है gross domestic product, gross domestic product. और जीडीपी का मतलब होता है किसी भी एक साल में देश देश में पैदा होने वाले सभी सामानों और सेवाओं को कुल वैल्यू को ही जीडीपी कहते हैं।
जीडीपी किसी एक साल में, एक साल में देश में पैदा होने वाले सभी सामानों और सेवाओं की कुल वैल्यू को ही जीडीपी कहा जाता है। जो किसी भी दे, देश की वृद्धि उसके जीडीपी पे होती है, जो कि भारत की जीडीपी इस साल दो हज़ार बीस और इक्कीस में minus seven point five percent रहने वाली है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दुनिया की दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज कहाँ की गई है? तो इसका आंसर होगा ए, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में दुनिया का सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज की गई है। अब बात इंडोनेशिया की है तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है और इंडोनेशिया की राष्ट्रगान है इंडोनेशिया राया। इंडोनेशिया की राष्ट्रगान है इंडोनेशिया राया और वहाँ का राजभाषा इंडोनेशियाई, वहाँ का राजभाषा है इंडोनेशियाई और वहाँ के राज राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति है जोको विडोडो और उपराष्ट्रपति हैं यूसुफ काला। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, वहाँ का राष्ट्रगान है इंडोनेशियाई राया और इंडोनेशिया के राजभाषा इंडोनेशियाई और वहाँ के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो और उपराष्ट्र राष्ट्रपति हैं यूसुफ काला कला। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कार्यकल्प पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर होगा A, sorry B, AIIMS Bhubaneswar ने। एम्स भुवनेश्वर ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता है। अब बात एम्स की है तो एम्स की फुल फॉर्म होता है All India Institute of Medical Science. AIIMS का फुल फॉर्म होता है All India Institute of Medical Science. इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। एम्स का फुल फॉर्म होता है All India Institute of Medical Science और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। क्वेश्चन नंबर टेन, दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ता हुआ टेक हब कहाँ कौन बना है? तो इसका आंसर होगा ए, बेंगलुरु। दुनिया का सबसे तेज तेजी से बढ़ता हुआ टेक हब बेंगलुरु बना है। अब बात बेंग, बेंगलोर की है तो बेंगलुरु की तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है और वहाँ के राज्यपाल, कर्नाटक के राज्यपाल वाजुभाई वाला जी हैं और कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जी हैं और वहाँ का विधानमंडल विधान परिषद विधान परिषद में पचहत्तर सीट हैं और विधानसभा में दो सौ पच्चीस सीटें हैं, राज्यसभा में बारह सीट हैं और लोकसभा में अट्ठाईस सीटें हैं।
कर्नाटक कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है और कर्नाटक के राज्यपाल वाजुभाई वाला जी हैं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जी हैं और कर्नाटक में विधानमंडल दो सदनीय है, द्विसदनीय है और विधानसभा उसमें में 225 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें, लोकसभा में अट्ठाईस सीट हैं। क्वेश्चन नंबर लास्ट, किस राज्य ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? तो इसका आंसर होगा ए, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है। अब बात अरुणाचल प्रदेश की है तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती है कि अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, तो इसकी राजधानी ईटानगर में है। अरुणाचल प्रदेश की मातृभाषा वहाँ की राज्य की भाषा है अंग्रेजी। और अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं बी बी डी मिश्रा, राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा। और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, जो कि भाजपा से हैं, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। और विधानमंडल है एक सदनी, और विधान विधानमंडल वहाँ का एक सदनी है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, वहाँ का राजभाषा इंग्लिश है, अंग्रेजी है। राज्यपाल बी डी मिश्रा हैं, मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं और विधानमंडल एक सदनी है। Thank you so much, please subscribe and share कर दीजिएगा।